एक बार नारद जी बैकुंठ की यात्रा पर जा रहे थे। भगवान जी को रास्ते में, नारद जी को रास्ते में एक औरत मिली। बोले, मुनिवर, आप प्राय भगवान नारायण नारायण कर मिलने जाते हैं। मेरे घर में कोई औलाद नहीं है। आप प्रभु से पूछना, मेरे घर औलाद कब होगी? नारद जी ने कहा, ठीक है, पूछ लूँगा। इतना कहकर नारद जी नारायण नारायण कहते हुए यात्रा पर चल पड़े। बैकुंठ पहुंचकर नारायण नारद नारायण जी से नारद ने जब कुशला पूछी तो नारद जी बोले, जब मैं आ रहा था तो एक रास्ते में एक औरत जिसके घर कोई औलाद नहीं है, उसने मुझे आपसे पूछने को कहा है कि आपके उसके घर पर औलाद कब होगी। नारायण बोले, तुम उस औरत को जाकर बोल देना कि उसके किस्मत में औलाद का सुख नहीं है। नारद जी जब वापस लौट रहे थे तो वह औरत बड़ी बेसब्री से नारद जी का इंतजार कर रही थी। औरत ने नारद जी से पूछा कि प्रभु नारायण ने क्या जवाब दिया? इस पर नारद जी ने कहा, प्रभु ने कहा कि आपके घर कोई औलाद का सुख नहीं होगी। यह सुनकर वो औरत ढाई मारकर रोने लगी। नारद जी चले गए। कुछ समय बीत गया। गांव में एक योगी आया और साधु ने उसी औरत के घर में पास ही एक आवाज़ लगाई कि जो मुझे रोटी देगा मैं उसको एक नेक औलाद दूंगा। यह सुनकर वो बांझ औरत जल्द से एक रोटी बनाकर ले आई और जैसा उस योगी ने कहा था वैसा ही हुआ। उस औरत के घर एक बेटा पैदा हुआ। उस औरत के बेटे की खुशी में गरीबों में खाना बांटा गया और ढोल बजवाए गए। कुछ वर्षों बाद जब नारद जी पुनः वहाँ से गुजरे तो औरत कहने लगी, क्यों नारद जी, आप तो हर समय नारायण नारायण करते रहते हैं, आपने तो कहा था मेरे घर औलाद का सुख नहीं है, ये देखो मेरा राजकुमार बेटा। फिर उस औरत ने उस योगी के बारे में बताया। नारद को इस बात का जवाब चाहिए था कि ये कैसे हो गया। वह जल्दी जल्दी नारायण नारायण धाम की ओर गए और प्रभु से ये बात कही, आपने तो कहा था कि उस औरत को घर औलाद तो है ही नहीं, क्या उस योगी में आपसे भी ज़्यादा शक्ति है? नारायण भगवान बोले, आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मैं आपकी बात का जवाब कल दूंगा, पहले आप मेरे लिए औषधि का इंतजाम कीजिए। नारद जी बोले, आज्ञा दीजिए। प्रभु नारायण बोले, ना, नारद आप भूलोक जाइए और एक कटोरी भक्त रक्त लेकर आइए। नारद जी कभी इधर उधर कभी उधर घूमते रहे, पर प्याला भरकर रख देने में नहीं मिला। उल्टा लोग उपवास करते थे कि नारायण बीमार है। चलते चलते नारद जी किसी जंगल में पहुंच गए। वहां पर वही साधु मिला जिसने उस औरत को बेटे का आशीर्वाद दिया था। वह साधु नारद जी को पहचानते थे। उन्होंने कहा, अरे नारद जी, आप इस जंगल में इस वक्त क्या कर रहे हैं? इस पर नारद जी बोले, नारद जी ने जवाब दिया, मुझे प्रभु ने किसी इंसान का रक्त लाने को कहा है। और मैं ये सुनकर साधु खड़े हो गए और बोले कि प्रभु ने किसी इंसान का रक्त मांगे कहा? उसने कहा है, आपके पास कोई छुरी या चाकू है? नारद जी ने कहा, वह तो मैं हाथ में लेकर घूम रहा हूँ। उस साधु ने अपने शरीर से एक प्याला रक्त दे दिया। नारद जी रक्त लेकर नारायण जी के पास पहुँचे और कहा, आपके लिए मैं औषधि ले आया हूँ। नारायण ने कहा, यही आपके सवाल का जवाब है। जिस साधु ने मेरे लिए एक प्याला रक्त मांगने पर अपने शरीर से इतना रक्त भेज दिया है, क्या उस साधु के दुआ करने पर मैं किसी को बेटा भी नहीं देता दे सकता? उस बांझ औरत के लिए दुआ आप भी तो कर सकते थे, पर आपने ऐसा नहीं किया। रक्त तो आपके शरीर में भी था, पर आपने नहीं दिया। मनुष्य का भाग्य केवल प्रारब्ध से नहीं निर्मित नहीं होता है, अपितु सत्कर्म और आशीर्वाद से भी प्रभावित होता है। बोल नारायण नारायण नारायण।